दोस्तो क्या आपको पता है के इंटरनेट यूजर्ज हर सैकिंड गूगल पर 60,000 से भी जादा बार सर्च करते हैं मतलब हर दिन 6,000 करोर सर्च किये जाते हैं दोस्तो आज हम आपको ऐसी ही चीजों के बारे में बताने वाले हैं जिनके बारे में आप पहली बार जानेंगे लेकिन आगे बरने से पहले अगर आप हमारे चैनल बिलाल हप पर नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मुझूद बैल आइकन को भी दबा दें ताके ऐसी ही इंट्रेस्टिंग और इंफरमेटिग वीडियोज आप उरुजाना देख सकें लेट्स बिगेन नमबर वन बारिश और ओलों का किनारा ये तो हम सभी ने नोटिस किया होगा के एक शहर में रहने के बावजूद कहीं बारिश होती है तो कहीं नहीं क्या आपने कभी ऐसा देखा है नहीं ना लेकिन ऐसा देखा जा सकता है पर ये मुश्किल है पहला तो इसके लिए बारिश बहुत तेज होनी चाहिए और दूसरा आपकी किसमत आपके साथ होनी चाहिए ताके आप वहां मजूद हों जहां बारिश का किनारा बनने वाला है अगर ये दोनों चीजें आपका साथ देती हैं तो इस वीडियो की तरह आप भी बारिश का किनारा देख सकते हैं ठीक इसी तरह ओलो के किनारे भी होते हैं लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि ये आदमी किसी ब्रीज के नीचे खरा है आपका क्या ख्याल है हमें कमेंट करके जरूर बताना दोस्तो इसको देखकर तो ऐसा लगता है मानो वीवर्स कमेंट करते ही चले जाएंगे क्योंकि ये तो जैसे इंस्टेंट आइस है लेकिन हमें इसे फ्रीज करने के लिए कई गेंटों का वेट करना परता है बस प्रोब्लम यही है कि हम इसे गर्मियों के मौसम में यूज नहीं कर सकते जी हाँ दोस्तो रोबर्ट पिजा डिलिवर करने के लिए किसी बाइक या कार से नहीं जाते बलके स्विम सूट पहन कर एक स्कूबा सेट के साथ जाते हैं लेकिन ऐसा क्यूं क्या ये इंसान पागल है और अपने काम को और मुश्किल कर रहा है दोस्तो ऐसा कुछ नहीं है रोबर्ट को हर दिन 6 मिटर के डाइव लगा कर इस अंडर वाटर होटल में रुके गेस्ट के लिए पिजा पहुंचाना परता है इस वीडियो में जिस लरकी ने पिजा ओडर किया है वो यकीन ही नहीं कर पा रही के इसे अंडर वाटर पिजा काइन डॉलफैंस दोस्तो आपने सुना होगा कि डॉलफैंस भी हमारी तरह ही मैमल्स होती है और हमारी तरह जहीन और काइन पी होती है क्यों यकीन नहीं होता तो इस वीडियो को देखिए बराजिल के गाउं में डॉलफैंस और फिशर मैंने बात करने का एक अलग तरीका निकाला है ये Dolphens मचलियों के किरोः को किनारे की तरफ लाती है और फिर पानी के ऊपर जंप करके Fisherman को इसके बारे में बताती है Fisherman इन मचलियों को पकर लेते हैं और बदले में कुछ मचलियां इन Dolphens को भी मिल जाती हैं मतलब मज़े ही मज़े 5. Light Painting शायद आपको लाग रहा है ये पेंटिंग शायद किसी कैमरे के स्पेशल इफेक्ट का कमाल है लेकिन ऐसा नहीं है ये पेंटिंग बहुत सी इमेजी से मिलकर बनी है जिसमें हर इमेज के लिए बहुत ज्यादा तेज शटर स्पीड का यूज किया गया है इस टेकनीक को करना ना भूलें अल्ला हाफिज